आज मैं आपको बताऊंगा कि बच्चों की हेल्थ कैसे बनाएं अगर बच्चों में चिक्चिडाफन की समस्या है तो घर बैठे आप कैसे दूर करें अगर बच्चे का Metabolism कंजोर है वीक है तो उसको आप कैसे सही करें अगर आपके बच्चे का Humanity System strong नहीं है तो आप घर बैठे इस समस्या को कैसे दूर करें अगर आपका बच्चा खेल कुद में ज्यादा भाग नहीं ले रहा है तो इस समस्या को आप घर बैठे कैसे दूर करें आप चाते हैं कि आपका बच्चा एक्टी हो और हर खेल कुद में बहाग ले तो इसके लिए आप क्या करें तो आज मैं उन भाईयों और बहनों और माताओं को मैं आज एक बहुत श्यांदार आरवेदी कोस्दी के बारे में बताने जा रहा हूं करप्या करके यह ध्यांसित देख लें अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो जरूर लाइक, सेर, सब्क्राइबर करें तो दर्सको यह आरवेदी कोस्दी का नाम होता है अरविंदासव देखें मात को दिखा देता हूं अरविंदासव यह अरविंदासव ओस्दी आती है जो आपको आरवेदी कोस्दी की दुकान पर मिल जाती है ये अर्विन दासो लेके आजाएए आप अपने बच्चे को चाए वो दो साल का हो गया है देज साल का हो गया है उस बच्चे को ये उस दी देते रहें तो आपका बच्चा क्या लएगा healthy रहेगा आपके बच्चे का सारीरिक development अच्छा होगा आपके की जो बच्चे की सारीरिक छमताएं है जो सारीरिक विकास है वो powerful होगा और आपके बच्चे की memory अच्छी होगी और आपका बच्चा active होगा आपके बच्चे का इमेनिटी सिस्टम स्ट्रोंग हो जाएगा और इस दोई को आपको कैसी उप्योग में लेना है सुबह श्याम आप बच्चे को दे सकते हैं अगर ज्यादा ही बच्चे के आपके कबज की समस्या रहती है अगर आपका बच्चा दुबला पतला ज्यादा है आपके बच्चे का हाजमा सही नहीं है और आपके बच्चे में बहुत ज्यादा कमजोरी है तो इसको आप सुबह दोफेर स्याम को भी दे सकते हैं एक स्पून इसका दे दे बच्चे को नरम पानी के साथ तो बच्चे का धीरे धीरे humanity power strong हो जाएगा और बच्चे का सरीर अच्छा हो जाएगा तो इस परकार आप इस ओस्दी का अगर सेवन करते हैं तो आपका बच्चा सवस्थ और निरोग हो जाएगा मैं उन भायों दर्सकों और उन बहनों मताओं को बता देना चाहता हूँ कि बच्चों को ज्यादा बाहर की नमकी ना खिलाए और बच्चों को ज्यादा मिठी चीजें ना दे बच्चों को ठीक अच्छे तरीके से दूद पिलाए और ज्यादा मातरा में दलिये का सेवन जरूर कराए बच्चों को सर्दी में अगर आप बच्चे को भाजरी का दलिया देते हैं तो आग के बच्चे के अंदर बहुच पारू आती है और आपका बच्चा श्ट्रोंग होता है, मश्चबूत होता है तो ज्यादा मात्रा में आप बच्चे को दलिय का सेवन जरूर करवाए और जब भी बच्चे को आग को रोटी अगर अनाज देते हैं तो उसके साथ में थोड़ी बहुत सलाद भी दे बच्चे को जैसे सीजन या रितु की जो भी सलाद है वो बच्चे को जरूर खिलाए जितनी बच्चा खाए उतनी खिलाए बच्चे के साथ कभी भी जोर जबरस्ती ना करें अगर बच्चा नहीं खाना चारा है थोड़ी देर आप देखते रहें वो आप से जरूर कुछ ने कुछ मांगेगा क्योंकि उसके अंदर भूक लगेगी तो भूक लगेगी तो जरूर कुछ ने कुछ मांगेगा तब आप अपने पास ऐसा पोश्टी कहार रखे ताकि बच्चा वो खाले गर के अंदर ज्यादा नमकी नहीं इस तरह की चीज़ें बाहर की चीज़ें रखोगे तो बच्चा जरूर खाएगा तो आप भी इस तरह की चीज़ें का सेवन करें ताकि बच्चा उन चीज़ें का सेवन करेंगा क्योंकि बच्चा आपको देख कर खाता है कोई भी चीज आपके कोई सदस्य अगर खाता है तो बच्चा उसको देखता है तो जरूर उसका सेवन करेगा तो आप जो काम की चीजे नहीं हैं उन चीजों को दूर रखें जब भी आप मार्केर से जाते हैं तो बच्चे को ठीक अच्छे चीज दिलवाए ताकि बच्चे का सरीख खराब ना हो क्योंकि बच्चे के दान और पेट ज्यादा खराब की कैसे होते हैं क्योंकि अगर आप बच्चों को मीठी टोफी और महंगी चोकलेट अगर खिलाते हैं तो बच्चे के पेट में और बच्चे के दान्त में काफी समस्याई पेदा हो जाते हैं तो आप बच्चों को इन चीजों से जरूर बंचा कर रखे अगर बच्चा जीत करता है तो प्यार से समझा दे नहीं तो कभी बच्चों को थोड़ा सा डांट कर भी समझाए ताकि आपका बच्चे का सरीर खराब ना हो तो फिर वो आगे आने वाले समय में धीरे धीरे बीमार हो सकता है और उसका सरीर कमजोर हो सकता है तो ये इन आरवेधिक औस दियों का उप्यों करके अपने बच्चे को सौष्ट और निरो करें और मेरे दर्स को मैंने एसा एक वीडियो डाल रखा है एक सी पांच वर्ष तक कि बच्चे को अगर वो आर्वेदिक कोस्दि आप खिलाते हैं तो आपका बच्चा सकती साली और फुलाद की तरह ताक्तवर रहेगा और आपका बच्चा कभी भी मान नहीं है ये वीडियो मैंने रोहमर पर भी इसी में डाल रखा है तो दर्सको इस अर्विंदा रस्व का परियोग करें अपनी बच्चों को जरूर पिलाए ताकि आपका बच्चा हस्ट फुष्ट रहे तंद्रोस्त रहे मजबूत रहे सकती साली रहे अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक शेयर सब्क्राइब करें धन्यवाद